ये देखिए, ये LED बार है, ये मेरा रिसीवर है और इसी पर हम इसे यहाँ पर लगाने वाले हैं। इसके बारे में हम समझ लेते हैं। इसमें जिस तरफ ये हाईलाइट लिखा है ये हमारी सारी पिनें कॉमन रहेगी दोस्तों। तो ये कैसा पता चलेगा, इसके लिए हम मीटर का यूज करेंगे। इसे हम बजर पर रखेंगे। इसे हम जब मल्टीमीटर से चेक करेंगे तो इस तरह से LED जलना चाहिए। ये देखिए, तो जिस तरफ इसकी रेड प्रॉब रहेगी वही हमारी पिनें कॉमन होगी दोस्तों। उससे पहले मैं ये बता दूं कि हम यहाँ पर लगाने वाले हैं। पहले देख लें एक बार रिसीवर को खोल करके उसके अंदर पीछे से जगह खाली है या नहीं, तो हम इसे खोल कर देख लेते हैं पहले। दोस्तों ये देख सकते हैं, इसमें यहाँ पर हमारी जगह खाली है दोस्तों, यहाँ पर कुछ भी नहीं है। तो मैं इसमें यहाँ पर देखकर निशान लगा लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों हम इसमें की एक पत्ती लेंगे और इसे इस तरह से गर्म करेंगे। इसे गर्म करने के बाद हम निशान पर रखेंगे और ये इसके पार हो जाना चाहिए। यह ठीक से कट हो सके इसके लिए हम इसे बाहर निकाल लेंगे इस तरह से। ये देखिए, ये ठीक से लग गया है। इसमें से बोर्ड को निकाल लेना है, तो मैं इसे खोल लेता हूँ। तो दोस्तों इसे कॉमन करने के लिए इसमें का वायर लेकर मैंने इसे छील दिया है। तो इस तरह से रखूँगा कॉमन वाले पर और इसे सोल्डर करूँगा। दोस्तों ये कॉमन करने के बाद में इधर जो हमारी पिनें ये 6 LED काम में आएगी। तो इसमें से हम शुरू की दो दो LED जोड़ लेंगे क्योंकि हमारे पास 10 LED है। तो मैं यहाँ पर इसकी दोनों पिनों को मिला दूंगा और यह भी दोनों पिनों को मिला दूंगा। तो हम इसे सोल्डर कर लेते हैं।
ये सोल्डर हो गई है। अब हमें इसमें का एक ट्रांजिस्टर लेना पड़ेगा और इसका नंबर है A1015। तो हमारी जो 2 नंबर की पिन है कलेक्टर वाली, इसे हम इस तरह से बाहर निकाल लेंगे, इस तरह से। और इसके हम कॉमन में, ये जो कॉमन हमने करा, इस कॉमन में हम इसका पिन सोल्डर करेंगे। तो मैं इसे सोल्डर कर लेता हूँ। तब बाकी की इन 2 पिनों में हमें क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। नंबर की पिन दोस्तों, हमें यह वाली 3 नंबर की पिन में हमें एक रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा, जो कि 4.7K का रजिस्टर है। तो इसकी पिन नंबर 3 में मैं सोल्डर करूँगा दोस्तों। और अब आइए चलते हैं अपन फ्रंट पैनल की तरफ। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ये 3 ट्रांजिस्टर दिखाई दे रहे हैं। तो जब हम इसे पलटते हैं तो आप देख सकते हैं कि ये 1, 2 और 3 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं और इन तीनों ट्रांजिस्टर की एक एक पिन यहाँ पर लगी हुई है, ये देख सकते हैं। और ये तीनों पिनें कॉमन हो रखी है। इस ट्रांजिस्टर की जो पिन नंबर 1 है उसका ये जो ब्लू वायर आ रहा है, इस ब्लू वायर को इनका ये तीनों का जो एक कॉमन है और ये रजिस्टर लगा, बस इसी पर हमें ये पहला वायर सोल्डर करना है दोस्तों। ये वायर सोल्डर हो गया है दोस्तों। हमारा जो रजिस्टर से जो वायर आ रहा है, जामुनी वायर, ये वाला, ये हम कहाँ लगाएंगे? तो इसके लिए हमें ये रिबन वायर देखेंगे दोस्तों। और इस रिबन वायर में देखेंगे तो यहाँ पर जो है पहला वाला वायर रेड वायर है, तो यह जो रेड वायर है यह इसका पिन नंबर 1 है दोस्तों। तो हमें ये वाला वायर, जामुनी वाला वायर, ये जामुनी वाला, ये इसके पिन नंबर 11 पर लगाना है दोस्तों। तो 11 पर लगाने के लिए क्या करना होगा, पिन नंबर यहाँ से देखेंगे, पिन नंबर 1, 2, फिर 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 और ये 11 नंबर। तो इस 11 नंबर पे हम इसे सोल्डर करेंगे दोस्तों।
तो ये सोल्डर हो गया है दोस्तों। आप देख सकते हैं मैंने इसमें 6 वायर सोल्डर कर दिए हैं यहाँ पर। तो ये 1 2 3 4 5 और 6, तो ये इस तरह से रहेगा दोस्तों। जब हम इसे देखेंगे तो ये इस तरह से रहेगा। तो यहाँ से पहला वायर शुरू होएगा ग्रीन वायर से 1, फिर येलो 2 3 4 5 6 और आखिरी में ब्लैक वाला वायर 6 नंबर का है हमारा। तो हम इस तरह से इसे देखेंगे। यहाँ पर हमारी आईसी लगी हुई है, यूँ देखेंगे तो ये देखिए इसके अक्षर लिखे हुए हैं सीधे, हम सीधे पढ़ सकते हैं। तो हम ये सीधे पढ़ सकते हैं और यहाँ पर ये कट लगा हुआ, तो इसके नीचे से जो पहली वाली पिन है ये हमारा 1 नंबर होगा। यहाँ से 1 2 3 4 5 6 7, तो ये 7 तक आएगी। इसके बाद फिर ऊपर आएंगे 8 9 10 11 12 13 और ये 14 नंबर की हमारी आखिरी पिन है। तो ये इस तरह से चलेगी दोस्तों। तो ये हमारी पिन का पहला पॉइंट है। तो हम जब इसे यूँ पलटेंगे तो ये हमारी पिन पहली पिन यहाँ आ जाएगी दोस्तों। तो आप इसे इस तरह भी समझ सकते हैं कि इसकी पहली और 2 नंबर की पिन दोनों में एक ही कनेक्शन में है। इसके बाद ये 3 नंबर और फिर यहाँ से ये 4 5 6 7 और फिर ऊपर जाएंगे तो ये 8 आ गया, ये 8 नंबर। तो ये 8 9 10 11 12 13 और ये 14 नंबर की पिन है हमारी। तो अब हम यहाँ से ही देखेंगे दोस्तों इसे। तो अभी हमें 6 वायर यहाँ सोल्डर करने हैं, तो मैं बताऊंगा आपको कि कौन सा वायर कहाँ सोल्डर करना है। और अगर आपको समझ में ना आए तो मैं इसका डायग्राम भी दे दूंगा, उसे देखकर भी आप समझ सकते हैं और आसानी से सोल्डर कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। तो जब हम इसे इस तरह से पकड़ेंगे तो हमारा 1 नंबर होता है ग्रीन वायर। तो ग्रीन वायर हम 1 नंबर है हमारा, 1 नंबर को ग्रीन वायर को पिन नंबर 6 पर सोल्डर करना है। तो आइए देखते हैं पिन नंबर 6 कहाँ है। 1 2 3 4 5 6, क्योंकि यहाँ पर यहाँ 7 और 7 14 पिन की आईसी है, तो इधर हमारे 7 पिन है, तो 7 के पहले जो आएगा वो हमारा 6 नंबर होगा। तो हम ग्रीन वायर को इस 6 नंबर की पिन पर सोल्डर करेंगे। अब हम जब इसे यूँ देखेंगे तो yellow wire number 2, yellow wire pin number 13 पर, 14 नंबर से पहले जो हमारी पिन है वो हमारी पिन नंबर 13 है। तो हमारा जो येलो वायर है वो पिन नंबर 13 पर सोल्डर होगा दोस्तों।
अब हम इसे फिर देखेंगे इस तरह से। तो अब ये ऑरेंज वाला वायर जो है पिन नंबर 3 हमारी, ये ऑरेंज वायर है, तो ऑरेंज वाला वायर हमारा जाएगा पिन नंबर 11 पर। तो चूंकि हमने ये पिन नंबर 13 पर सोल्डर किया था, इसके पहले का आया 12 नंबर और 12 से पहले 11 नंबर, तो ऑरेंज वाला हमारा जाएगा पिन नंबर 11 पर। ये देखिए सोल्डर हो गया है। अब चौथे नंबर की पिन हमारी रेड वायर है, हमें पिन नंबर 12 पर सोल्डर करना है दोस्तों। 14, 13, 12 और ये 11 पर हमने सोल्डर करी थी। अब ये रेड वायर को हम पिन नंबर 12 पर सोल्डर करेंगे, यानी कि ये 13 और 11 के बीच वाला वायर, यानी कि ये वाला वायर पिन नंबर 12। ये देखिए ये भी कनेक्शन हो गया है हमारा। अब हमारी केवल दो पिनें बची है। ब्राउन वायर को 5 नंबर को हम सोल्डर करेंगे पिन नंबर 5 में, आईसी की भी पिन नंबर 5 में ही जाएगा दोस्तों ये। हाँ तो दोस्तों इस ग्रीन वायर के पास वाली पिन नंबर 5 है, यहाँ पर हम ब्राउन वायर को सोल्डर, दोस्तों ये सोल्डर हो गई है पिन नंबर 5 पर हमारा ब्राउन वायर। और अब हमारा जो आखिरी का 6 नंबर का है ब्लैक वायर, ये ब्लैक वायर हमारा पिन नंबर 10 पर सोल्डर होगा दोस्तों। तो उसके लिए जब हम यहाँ पर देखेंगे 1 2 3 5 6 7 और ये 7 के बाद ऊपर आएंगे 8 9 और 10, यानी ये ऑरेंज के पास वाला वायर। यहाँ हम ब्लैक वायर को सोल्डर करेंगे दोस्तों। तो ये हमारा ब्लैक वायर भी सोल्डर हो गया है दोस्तों। वायरिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है, ये आप देख सकते हैं पूरी वायरिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है और ये टेस्ट करने के लिए तैयार है दोस्तों। तो इसका डायग्राम आप एक बार देख लीजिए। तो ये डायग्राम आप देख सकते हैं कितना सरल है और उसमें कनेक्शन कर सकते हैं दोस्तों। और इसके पिनों के कनेक्शन भी इस डायग्राम में दर्शाए गए हैं, वो भी आप देख सकते हैं। तो आइए अब दोस्तों हम इसे फिट कर लेते हैं और टेस्ट करके देखते हैं और इसमें स्क्रू लगा लेते हैं। और इस पैनल को, इस LED बार को भी हम इसमें यहाँ पर फिट कर देंगे दोस्तों।
ये हो गया दोस्तों फिट, ये देख सकते हैं। तो आइए इसे टेस्ट करके देख लेते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं इसे मैंने फिट कर लिया है और ये हमारा सिग्नल बार है, आप देख सकते हैं लगा हुआ है। और ये रिसीवर को भी मैंने चालू कर दिया है, लेकिन सिग्नल बार में अभी कोई रीडिंग नहीं है क्योंकि अभी मैंने LNB का केबल नहीं लगाया है। और सामने भी आप देख सकते हैं टीवी में भी नो सिग्नल दिखा रहा है। तो अब मैं इसमें LNB की केबल लगाऊंगा और आप इसके साथ ही टीवी पर भी देख सकेंगे। टीवी में जैसे ही सिग्नल आएंगे हमारे सिग्नल बार पर भी इसमें रीडिंग दिखाएगा। तो मैं इसमें लगा लेता हूँ, इसमें केबल लगा लेता हूँ। तो जैसे ही मैं केबल लगाता हूँ ये आप देख सकते हैं सामने टीवी पर भी सिग्नल आ गए हैं और हमारे सिग्नल बार में भी रीडिंग दिखा रहा है दोस्तों। ये आप देख सकते हैं जब सिग्नल जाते हैं तो दोनों तरफ ही दिखा रहा है। ये देख सकते हैं बिल्कुल आपके सामने है दोस्तों, ये देखिए। और इसे इस तरह से देख, रिमोट से सिग्नल दिखाने की भी ज़रूरत नहीं, हम बिल्कुल ऐसे रहेंगे लेकिन ये कंटिन्यू सिग्नल हमें दिखाता रहेगा। तो जैसे मैं चैनल बदलता हूँ तो हमारे इस सिग्नल आउट हो गए क्योंकि वहाँ पर कोई चैनल चल ही नहीं रहा। अब जब चालू हुआ तो यहाँ पर हमें सिग्नल दिखाएगा। अब जब हम वहाँ पर देखते हैं तो 32 के करीब हमें सिग्नल मिल रहे हैं। तो यहाँ भी रीडिंग हमारी कम ही बता रहा है, लेकिन जब हम चैनल हटाते हैं दूसरे पर रीडिंग ज़्यादा दिखा रहा है। तो यहाँ हम चेक करेंगे तो यहाँ टीवी पर भी सिग्नल 50 के करीब दिखा रहा है। तो ये बिल्कुल सही रीडिंग दिखा रहा है दोस्तों। तो हमें इस तरह से दबाने की ज़रूरत नहीं है, केवल हम जैसे ही टीवी पर जो भी चैनल देखेंगे उसका ये सिग्नल ऑटोमेटिक हमें बताता रहेगा दोस्तों। ये देखिए, तो ये बहुत ही बढ़िया सिग्नल लेवल दिखाता है दोस्तों। और आप चाहें तो आप भी इसे बड़ी आसानी से बना सकते हैं। और डायग्राम चाहिए तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहां से आप इसे देखकर आसानी से बना लेंगे। और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें, शेयर करें।